दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज हम देखेंगे प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू में महत्वपूर्ण कौन सा है। तो दोस्तों आइए देखते हैं। प्रारंभिक परीक्षा की सफलता ही मुख्य परीक्षा में शामिल होने की गारंटी है। दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा की सफलता आपको मुख्य परीक्षा में बैठने का मौका देती है, इसलिए प्रारंभिक परीक्षा को थोड़ा भी हल्के में न लें। प्रिय साथियों, विकास क्रमिक होता है। प्रकृति का प्रत्येक तत्व एक चरणबद्ध रूप से चलायमान होता है। हमारी सफलता भी ठीक इसी प्रकार से है। यह भी एक चरण से दूसरे चरण में आगे बढ़ती है। आप जानते हैं कि सिविल सेवा परीक्षा में तीन चरण हैं: प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार। प्रारंभिक परीक्षा में जहां हमारे ज्ञान व मानसिक क्षमता का परीक्षण होता है, वहीं मुख्य परीक्षा हमारे विश्लेषणात्मक क्षमता का मूल्यांकन किया जाता है। साक्षात्कार में न केवल हमारे बौद्धिक क्षमता का बल्कि हमारे व्यक्तित्व का परीक्षण किया जाता है। अगर आप मुझसे पूछें कि इन सभी में सबसे महत्वपूर्ण चरण क्या है, तो मेरा जवाब हो, होगा प्रारंभिक परीक्षा। यह न केवल हमारी सफलता का प्रारंभिक चरण है, बल्कि अपने लक्ष्य की ओर आगे जाने का प्रवेश द्वार भी है। प्रारंभिक परीक्षा को सबसे महत्वपूर्ण मानने का अर्थ यह नहीं कि मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार का कोई महत्व नहीं। दोस्तों, मुख्य परीक्षा तो और भी महत्व की है, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा जहां हमारे सफलता के लिए एंट्री प्रदान करती है, वहीं मुख्य परीक्षा हमारी सफलता का निर्धारक है, क्योंकि मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंक प्राप्त अंकों से ही हमारे चयन का मार्ग प्रशस्त होता है। साक्षात्कार के अंक केवल आपके रैंक को ऊपर नीचे कर सकते हैं, इसलिए कुल मिलाकर देखें तो मुख्य परीक्षा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। प्रारंभिक परीक्षा जहां पहली चुनौती के रूप में आती है, वहीं हमें इसका डटकर मुकाबला करने की ज़रूरत है, क्योंकि यही हमें परीक्षा में अंदर जाने का रास्ता प्रदान करती है। प्रारंभिक परीक्षा में आपके ज्ञान व बौद्धिक क्षमता की परख होती है, इसलिए सामान्य अध्ययन के सभी भागों एवं समसामयिकी को अच्छे से तैयार करें। याद रखें कि आपके द्वारा की गई एक भी गलती आपको दौड़ से बाहर कर देगी, इसलिए छोटे तथा आसान लगने वाले तथ्यों की अनदेखी ना करें। यही छोटी-छोटी चीज़ें आपको बड़े लक्ष्य की ओर ले जाती हैं और आपको बड़ा बनाती हैं। तो डर किस बात का? खुद से पूछिए कि आप क्या कर रहे हैं। जब आपको उत्तर मिल जाए तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, क्योंकि आपको न तो कोई बहला सकता है, न कोई भरमा सकता है और न ही कोई समझा सकता है। आप खुद समझदार हैं, इसलिए स्वयं से प्रेरणा लीजिए। अपने दिन प्रतिदिन की तैयारी का मूल्यांकन स्वयं कीजिए कि आज के दिन आपने क्या किया। क्या आज की तैयारी से आप संतुष्ट हैं? अगर नहीं हैं तो लग जाइए एक नए आत्मविश्वास, साहस और उत्साह के साथ कि अब की मैं प्रारंभिक परीक्षा क्या, मुख्य परीक्षा और अंतिम सिलेक्शन लेके ही रहूँगा। शुभकामनाओं सहित आपका अनुराग चौधरी। नमस्कार, धन्यवाद।